Good evening to all of you. Hello everyone, welcome to Countryside HPEXAM. आज Himachal Pradesh high court Shimla का क्लर्क का पेपर हो चुका है। इस क्लर्क के पेपर में टोटल आप लोगों को 100 क्वेश्चन पूछे गए थे, तो आज हम 100 क्वेश्चन जो आप लोगों के पूछे गए थे उनको सॉल्व करेंगे, डिटेल सोल्यूशन आप लोगों के साथ करेंगे। ठीक है, पहला क्वेश्चन आप लोगों को करंट अफेयर का पूछा गया था, जिसमें शांति प्रयास का फोर्थ मिलिट्री एक्सरसाइज आप लोगों की कंप्लीट हुई थी, जिसमें पार्टिसिपेट जो कंट्रीज थी वो आप लोगों की टोटल 19 कंट्रीज थी। तो ये कहाँ पे आप लोगों का हुआ था, तो आप लोगों ने याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है आप लोगों को। राइट आंसर जो पहले क्वेश्चन का है वो है काठमांडू। सेकंड क्वेश्चन है आप लोगों का, ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस आप लोगों का हुआ है, जिसमें एक नया मेंबर, एक नई कंट्री इसमें जुड़ी है जो कि वन नाइन्टी, एक सौ उन्नीसवीं मेंबर बनी है इसकी। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को पूछा गया था, तो राइट आंसर इसका जो रहेगा वो है माल्टा। ओके, तो आप लोगों को अब ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस में जो माल्टा कंपनी, अ, कंट्री है जिसने इसको हाल ही में ज्वाइन किया है, मेंबर बनी है, वो कौन से नंबर पे इसका जाके मेंबर बनी है। तो 119वां नंबर आप लोगों ने याद रखना है, कंट्री बनी है। Where is the world first air taxi service जो कि आप लोगों की लॉन्च हुई है। ये एक एग्रीमेंट साइन हुआ था according to world government summit 2024 में, जिसमें ये कहा गया था कि विश्व की पहली एयर टैक्सी सर्विस लॉन्च कर दी गई है। ये कहाँ पे हुई है आप लोगों की? राइट आंसर आप लोगों का दुबई आएगा, ये भी आप लोग ध्यान रखें। फोर्थ क्वेश्चन आप लोगों का है, which country is set to launch its first luxury train the dream of desert. तो क्वेश्चन आप लोगों को घुमा के भी पूछा जा सकता है कि ड्रीम ऑफ डेजर्ट क्या है। तो ये एक लग्जरी ट्रेन है जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया है सऊदी अरबिया के द्वारा। फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो आप लोगों का रहेगा Saudi Arabia. The next question is how many nation are the part of International Energy Agency. International Energy Agency है जो आप लोगों की, इसके टोटल कितने मेंबर इसके बने हुए हैं, मतलब ठीक है, नेशन कितने इसके पार्ट हैं, 31 नेशन इसका राइट आंसर रहेगा। राइट आंसर इसका सी रहेगा, तो सी क्वेश्चन आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट है। सिक्स क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है, सिक्स क्वेश्चन है आप लोगों का Grand Central Terminal Park Avenue New York is the world largest. तो ये क्या है आप लोगों का ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल जो कि न्यूयॉर्क में है, तो आपने याद रखना है it is the longest railway station. Right answer इसका सी रहेगा, सिक्स क्वेश्चन का सी आंसर। नेक्स्ट है entomology is the science that study, ये किसको स्टडी करती है? बी आंसर इसका बिल्कुल ठीक है, इंसेक्ट्स के ऊपर आप लोगों को आएगा। ये सारे जितने भी क्वेश्चन हैं इन सब का हिंट high court ने अपने Syllabus में दिया था, तो ये चीजें आप लोगों ने ध्यान रखनी है। आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का यहाँ पे हिंट था जो high court के द्वारा आप लोगों को प्रोवाइड करवाया गया था कि आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, तो वैसे ही क्वेश्चन आप लोगों को एग्जामिनर ने पूछे।
एट्थ क्वेश्चन जो हमारा है, Eritrea which become one eighty second member of the United Nation in 1993 is the continent of, ये किसका कॉन्टिनेंट है आप लोगों का? तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, जो एरिट्री है आप लोगों का, ये अफ्रीका का ही कॉन्टिनेंट है। हिटलर पार्टी के बारे में पूछा गया था जो कि पावर में आई थी 1933 में, इसे किस नाम से जाना जाता है? तो आपने याद रखना है इसको जाना जाता है नाजी पार्टी। तो इसका राइट आंसर 9 का आएगा V. Golf player Vijay Singh belong to which country? जो गोल्फ प्लेयर हैं विजय सिंह, ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो मोस्टली यही सोच रहे थे सब कि इनका नाम विजय सिंह है तो ये इंडिया से होंगे, इंडिया से नहीं है, ये फिजी से है। राइट आंसर टेंथ का जो है वो वी आंसर इसका राइट रहेगा। ओके, इलेवेंथ क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है। इलेवेंथ क्वेश्चन में आप लोगों ने the territory of Porus who offered strong resistance to Alexander was situated between the river of, ये टेरिटरी है आप लोगों की पोरस की, ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, ये इंडिया की बात की जा रही है, झेलम और चिनाब की यहाँ पे बात की गई थी, इसी से रिगार्डिंग आप लोगों को क्वेश्चन आया हुआ है। The theory of economic drain of India during British, ये किसके द्वारा इसको किया गया था? तो हमने इसके बारे में काफी बार पढ़ा हुआ है, अगर आप लोगों ने इकोनॉमिक के लेक्चर भी पढ़े होंगे, कभी बेसिक इकोनॉमिक्स भी पढ़ी होगी, तो दादा भाई नौरोजी का आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, तो वहाँ से भी आप लोगों को ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है, the theory of economic drain of India. तो ब्रिटिश टाइम पीरियड में इसको लिखा गया था दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ये वाली चीज आपने ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन 13 है, the treaty of Srirangapatna was between Tipu Sultan और टीपू सुल्तान और किसके बीच में जो आप लोगों की ट्रीटी एक संधि हुई थी श्रीरंगपटना की, तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है। इसका क्वेश्चन जो आप लोगों का रहेगा बी आंसर रहेगा Lord Cornwallis. To which professions earlier leader who struggle for freedom of India mainly belong to? तो भारत में आप लोगों को पता है कि हाल ही में जितने भी स्ट्रगल हो रहे हैं फ्रीडम के लिए, तो किन किन के मतलब इससे प्रोफेशन कौन कौन सा माना गया है, तो ये सारे प्रोफेशन इसमें थे। इसका आंसर डी आएगा, लॉयर, टीचर, जर्नलिस्ट टोटल इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो ये ध्यान रखें। 15 क्वेश्चन है, the name of Laccadive, Minicoy and Amindivi island was change to Lakshadweep by act of parliament. इनके नाम चेंज किए गए हैं किस एक्ट के अंतर्गत? तो जो फिफ्टींथ क्वेश्चन आप लोगों का है वो 1973 आएगा। 14 का जो राइट आंसर था वो आप लोगों का डी आंसर था, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, ये वाले क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछे गए थे, इनका करेक्ट आंसर ये सारे रहेंगे। 16 क्वेश्चन की बात करें तो power to decide an election petition is vested in the, तो कौन करता है इसको डिसाइड? तो ये हाई कोर्ट्स के द्वारा डिसाइड किए जाते हैं। राइट आंसर इसका high court. High court के पेपर में मोस्टली ये क्वेश्चन रिपीटेड ही देखा जाता है।
Which of the following is used in pencil, ये भी क्वेश्चन high court में देखा गया है। ग्रेफाइट इसका राइट आंसर आएगा, ये भी ध्यान रखें, काफी बार इसका क्वेश्चन आया है। 16 का आंसर है सी high court, 17 का है, अ, ग्रेफाइट यूज किया जाता है पेंसिल में। ओके, तो ये ध्यान रखें। 18 question, which of the following metal form an amalgam with other metal, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तो मरकरी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, मरकरी का ही इसका राइट आंसर यहाँ पे मरकरी ही रहेगा। बॉल पेन पॉइंट को किसने इन्वेंट किया था? तो वायरो ब्रदर थे, आप लोगों के वीरो ब्रदर कहा जाता है। तो 18 का आंसर आएगा बी और 19 का जो आंसर आएगा वो आएगा C. Who is the father of geometry, geometry के फादर कौन है? तो इनको यूक्लिड कहा गया है। राइट आंसर इनका बी आएगा। यूक्लिड का नाम आप लोगों ने याद रखना है। 20 क्वेश्चन जो आप लोगों का है इसका राइट आंसर बी होगा। What is the common between Cutie, Shankar, Lakshman and Sudhir? They are the famous cartoonist. ये ड्राइंग कार्टूनिस्ट है। अपने ये, उम, न्यूज़पेपर जो आप लोगों के होते हैं उनमें आप लोगों ने काफी बार इनका नाम सुना होगा, पढ़ा होगा। अगर आप कार्टून वगैरह उसमें देखते हैं तो ये फेमस पर्सन है। The intersecting line draw on map and globes are known as, तो ये भी हमने काफी बार पढ़ा है। जो हमारे जियोग्राफिकल ग्रिड होते थे, I think अभी सी टेट का पेपर हुआ था, वहां भी ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया था, तो ये ध्यान रखें। 22 का जो राइट आंसर आएगा वो आप लोगों का सी आंसर आएगा, तो ये ध्यान रखें। 23 क्वेश्चन है, the iron and steel industry of which of the following countries are almost fully dependent on imported, uh, raw material. तो किस पे ये पूरी रूप से ये डिपेंड करती हैं जो भी आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री होती है? तो आप लोगों ने जापान का नाम सुना है, जापान के ऊपर काफी बार देखा होगा आप लोगों ने, अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री के नाम से जापान को काफी जाना जाता है। The first death anniversary day of Shri Rajiv Gandhi was observe as, जो श्री राजीव गांधी जी थे उनकी जो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी थी उसको किस रूप से मनाया गया था? एंटी टेररिज्म डे के रूप में, है ना। तो इसका 24 का जो राइट आंसर होगा वो आप लोगों का डी रहेगा, डी आंसर बिल्कुल सही है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, the centenary of Mahatma Gandhi arrival in South Africa was celebrated in, तो कब इनको सेलिब्रेट किया गया था? तो आप लोगों ने याद रखना है, तो ये मई 1993, राइट आंसर इसका ये रहेगा। तो आप लोगों का जो 25 क्वेश्चन है, 25 का जो राइट आंसर रहेगा वो आप लोगों का ए रहेगा, मई 1993। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े हम, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन हमारा है, the year 1991 was observe in India as the year of, तो इसको किस, अ, मतलब वर्ष के रूप में मनाया गया था? टूरिज्म वर्ष के रूप में मनाया गया था 1991 को।
ट्वेंटी सिक्स का डी आंसर रहेगा। The famous Dilwara temple are situated in. Dilwara temple जो आप लोगों का है, काफी आप लोगों ने रील्स वगैरह देखते रहते हैं तो इसमें काफी फेमस है ये टेम्पल। राजस्थान, राजस्थान इसका राइट आंसर होगा, तो ये ध्यान रखें। ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन जो आंसर है वो राजस्थान है। नेक्स्ट है Wadia institute of Himalayan geology. तो Wadia institute of Himalayan geology अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो देहरादून काफी फेमस, ये भी आप लोग देख चुके होंगे। मोस्टली क्वेश्चन आप यूट्यूब में रील्स वगैरह को स्क्रॉल करते हैं उसमें ही देखे गए हैं। Doctor B R Ambedkar Marathwada university जो आप लोगों की है ये किस प्लेस में हमें देखने को मिलती है? तो आपने याद रखना है इसका राइट आंसर औरंगाबाद है, औरंगाबाद राइट आंसर होगा। The ratio of width of our national flag is its length. तो कितनी लेंथ होती है इसकी? टू रेशो थ्री में रहती है। तो ये सारे क्वेश्चन हमारे सॉल्व हुए थर्टी, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने थर्टी क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो टू रेशो फोर रहेगा। थर्टी वन क्वेश्चन जो आप लोगों का है हिमाचल प्रदेश जी के स्टार्ट होता है यहाँ पे, जिसमें आप लोगों को करेक्ट फैक्ट बताने थे। तो हमें पता है कि आउटर सेराज कुल्लू में है, ट्रांसगिरी आप लोगों का सिरमौर में पड़ता है, कोई ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है। The right answer is C, both are correct, है ना। लाहौल स्पीति जो आप लोगों का है ये तिब्बतियन वर्ड से लिया गया है, इसका भी राइट आंसर बोथ आएगा क्योंकि ये दोनों बिल्कुल सही हैं। जो इसके दोनों शब्द हैं लिहोयूल और लिहोयूल, दोनों का मतलब क्या है? दोनों का मतलब यही है, आप लोगों ने ध्यान रखना है। थर्टी टू का जो राइट आंसर होगा वो आप लोगों का सी आंसर रहेगा, तो ये ध्यान रखें। वन मिनट, ठीक है, ओके। तो थर्टी टू का जो राइट आंसर होगा वो आप लोगों का सी होगा, जिसमें लाहौल का जो शब्द है वो आप लोगों का लाहयूल मतलब होता है कंट्री ऑफ साउथ, एंड लाहयूल का मतलब होता है कंट्री ऑफ गॉड। तो ये बिल्कुल दोनों ठीक है। Which district is touched by Dhauladhar mountain range? तो हमें पता है कुल्लू, मंडी, कांगड़ा, ये चारों, अ, तीनों के तीनों इसको टच करती हैं धौलाधार रेंजेस को। इसके बाद आपको पूछा गया है कि पूरे रूप से शिवालिक जोन में कौन सा जो आप लोगों का, अ, डिस्ट्रिक्ट है वो पड़ता है, तो ऊना डिस्ट्रिक्ट आप लोगों का शिवालिक के अंतर्गत आता है, ये भी राइट आंसर आप लोगों का रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, which place is known as the little Greece in Himachal. Little Greece के नाम से आपका फेमस मलाना कुल्लू, अगर इसका भी आपने कभी कोई ब्लॉग वगैरह देखा होगा उसमें भी लिटिल ग्रीस वर्ड काफी बार यूज किया गया है ना। आठ दस क्वेश्चन तो वहीं से डायरेक्टली आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रखानी, ये पास है आप लोगों का, ये कहाँ पे पड़ता है? तो चंद्रखानी पास के बारे में आप लोग जानते हैं, चंद्रखानी आप लोगों का कुल्लू में पड़ता है, राइट आंसर इसका कुल्लू होगा। रोहतांग पास जिसका मतलब क्या है, सॉरी ये आप लोगों का पड़ता है रोहतांग पास, तो रोहतांग पास आप लोगों का कुल्लू और लाहौल के बीच में पड़ता है, तो इसका राइट आंसर बी और सी आना चाहिए, है ना। तो बी और सी इसका राइट आंसर होगा क्योंकि रोहतांग पास कुल्लू और लाहौल को आपस में जोड़ता है, तो कुल्लू और लाहौल दोनों में ही पड़ेगा ये, तो ये ध्यान रखें। तो ये राइट आंसर आप लोगों का क्या रहेगा, कुल्लू और लाहौल, बट ऑप्शन में आपको बी ऑप्शन भी देखने को मिलेगा।
थर्टी एट का जो राइट आंसर होगा, which of the following pass with their location altitude are correct. तो हमें पता है कि जो दराटी दर्रा है आप लोगों का वो चंबा और पांगी के बीच में पड़ता है और उसकी एग्जैक्ट एल्टीट्यूड जो आप लोगों का है वो फोर सेवन टू जीरो मीटर पे है। तो थर्टी एट का जो राइट आंसर है वो ए है। ओके, अब यहाँ पे आप लोग ये चीज़ सोच रहे होंगे कि मैं इतना फास्ट क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि ये एक आंसर की की तरह है। अगर सॉल्व करने को होता मैं डिटेल में आप लोगों को अच्छे से पढ़ाता। हमें आंसर की से मतलब है, हमें अपने आंसर ही चेक करने हैं ना। Who from Himachal Pradesh has travel, अरे इसका मुझे थोड़ा डाउट है, इसका मुझे अभी इसका बिल्कुल नहीं पता है ना, तो मैं इसको अलग रख रहा हूँ। Himachal was declared hill state, तो ये 1966 इसका राइट आंसर आएगा, तो सी राइट आंसर होगा। कोई क्वेश्चन अगर आप लोगों को लगेगा कि गलत है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना आप लोगों ने, ठीक है। 40 का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 41 क्वेश्चन है, the lake connected with the name of Lord Parshuram and Shri Jamadagni. तो आपको पता है सिरमौर में जो रेणुका लेक है, इन दोनों का ही आपस में रिलेशन है। रेणुका जी के बारे में आप लोग जानते हैं, तो ये भी ठीक है। वैलीज की बात की गई थी आपको कि मंडी डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन सी वैली पड़ती है, चौंतरा भी पड़ती है, चुराह भी पड़ती है, बलह भी पड़ती है, तो राइट आंसर आप लोगों का डी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुब्बन वैली कहाँ पड़ती है? तो हुब्बन वैली आप लोगों ने सुना ही होगा, सिरमौर, सिरमौर में पड़ती है आपकी हुब्बन वैली, तो पढ़ा ही है काफी बार। टूरिज्म लोकेशन है, वही मैंने जो आपसे कहा कि आपको यूट्यूब पे देखने को मिलेंगे ये सारी चीजें। Name the lake in upper Himalaya region who burst recently, जब आप लोगों का फ्लड आया था तो पारिचू लेक आप लोगों की काफी फेमस हुई थी, तो काफी इसका नुकसान हुआ था। इसके बाद पूछा गया है कि जो रिज मॉल शिमला है वहां से आपको कौन सी रेंजेस देखने को मिलते हैं, कोई भी नहीं देखने को मिलती है, तो राइट आंसर इसका डी होगा, नन आएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो ये ध्यान रखें आप लोग। तो मैंने क्या कहा, 43 का राइट आंसर ए आएगा, राजगढ़ सिरमौर। 44 का ए आएगा और 45 का आपका आंसर आएगा डी। अब 46 क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो which republic fought for Kauravas in Mahabharata war, तो किन्होंने किया था कौरवों की ओर से महाभारत के लिए, तो आपने याद रखना है त्रिगर्त इसका राष्ट्र आंसर आएगा। राजा सुशर्मन चंद के बारे में पूछा है, he was the brother in law of Duryodhan, तो इसका राइट आंसर बी आएगा, ये भी ध्यान रखें। तो दो फोर्टी सिक्स और फोर्टी सेवन का जो राइट आंसर है वो दोनों का ही बी है। Bushahr state Rampur was establish by, तो बानासुर आपने पढ़ा होगा, डिटेल हिस्ट्री पढ़ी होगी, तो बानासुर का नाम आप लोगों ने याद रखा हो, तो बानासुर इसका राइट आंसर रहेगा। Who shifted his capital from Sarahan to Rampur, तो सराहन से रामपुर को किसने शिफ्ट की थी, तो राजा राम सिंह थे, इन्हों-, इनके द्वारा की गई थी। अ, सिरमौर जो आप लोगों का है ये पाउंडेड, प्लंडेड किया गया था तैमूर लंग के द्वारा, तो thirty nine, nineteen eight to ninety nine इसका राइट आंसर आएगा। तो 48 का जो राइट आंसर है वो बानासुर ए है। तो सेकंड है राजा राम सिंह 49 का और, अ, फिफ्टी का जो राइट आंसर आएगा वो आप लोगों का बी होगा, थ्री थर्टीन नाइन्टी एट से लेकर नाइन्टी नाइन। ओके, आगे बढ़ते हैं। फिफ्टी वन क्वेश्चन हमारा जो रहेगा वो रहेगा अमर सिंह थापा के ऊपर। ठीक है, जब ये कैप्चर किया था इन्होंने कांगड़ा फोर्ट को एटी जीरो फाइव से नाइन तक, उसके बाद जब ये ट्रीटी करके आए थे ज्वालामुखी की, तो इन्होंने सरेंडर किया था किसके अ, किसके समक्ष, तो महाराजा रणजीत सिंह के बारे में आप लोग जानते हैं। इसका राइट आंसर ए होगा। इसके बाद जब ये हारे थे महाराजा संसार चंद से, where did Gorkha commander Amar Singh Thapa take shelter after vanishing the Bhagal rule. तो इसका राइट आंसर आप लोगों ने याद रखना है। इसका जो राइट आंसर आप लोगों का आएगा वो कुनिहार आएगा, कुनिहार इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अर्की में डाउट रहेगा बट इसका राइट आंसर कुनिहार होना चाहिए। तो 52 का जो राइट आंसर होगा वो आप लोगों का बी होगा, तो इसको भी ध्यान से रखना। Who led Dhami Prajamandal movement, तो भागमल सोठा जी के बारे में आप लोग जानते हैं, ऑप्शन में भागमल सोठा जी नहीं है, तो राइट आंसर इसका डी होगा। प्रजामंडल जो आप लोगों का धामी प्रजामंडल था इसको लीड किया था भागमल सोठा जी के द्वारा, तो none of them. When was Bhai Dona Pai movement आप लोगों की जो स्टार्ट हुई थी वो कब स्टार्ट हुई थी, तो इसको तो भाई दोना पाई जो आप लोगों का है वो 1939 इसका राइट आंसर आप लोगों का आएगा, ये आप लोग ध्यान रखें। 54 the historical building Shimla pact जो आप लोगों का साइन हुआ था ये कहाँ पे है आप लोगों की, तो वेर्नस कोर्ट के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये फेमस बिल्डिंग है जहाँ पे शिमला समझौता हुआ था आप लोगों का, तो ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 56 रहेगा, which is the largest parliamentary constitution of Himachal Pradesh, तो हमें पता है कि मंडी इसका राइट आंसर होगा। Okay, the first building in Shimla with electric lights, तो ये आप लोगों का वाइस रीगल लॉज रहेगा। 57 का जो राइट आंसर होगा वो ए होगा। आगे बढ़ते हैं, during Mahatma Gandhi murder trial, तो Nathuram Godse was lodged in Shimla at, तो इसमें दो जगह डाउट है, एक संजौली जेल में और आप लोगों का एक है कैथू जेल में। ठीक है, ये हिस्टोरिक क्वेश्चन है, इन दोनों में से एक आंसर होगा, तो जो भी आएगा वो एग्जैक्ट आंसर होगा। The present day State Bank of India building was known as, इसको किस नाम से जाना जाता है, जो आप लोगों की प्रेजेंट डे में कालीबाड़ी जो आप लोगों का है वहां पे जो आप लोगों की बिल्डिंग है इसको किस, पहले इसको किस नाम से जाना जाता था, तो डेल्जल हाउस के नाम से आप लोगों का जाना जाता है। अभी भी वहां पे ये नाम लिखा हुआ है, कभी आप लोग जाओ तो वहां पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का है, डाउट वाला आ गया, आपका नाम, बाप का नाम एंड कहाँ से आया, कहाँ को जाना, ये भी आप लोगों का इसका आंसर घोड़ा चौकी हो सकता है या, या आप लोगों का शौकी। ठीक है, तो ये भी थोड़ा ध्यान रखना क्योंकि विक्ट्री टनल नहीं होगा आप लोगों का, इन तीनों में से ही होगा। शिमला में एंटर करने के लिए आप लोगों को शोगी, तारा देवी और घोड़ा चौकी, तो घोड़ा चौकी भी हो सकता है। वैसे तभी चौक भी आप लोगों का आना चाहिए था यहाँ पे आंसर, बट वो ऑप्शन में नहीं है, इस कारण ये डाउट में है क्वेश्चन मेरे।
इसको ध्यान रखें। 61 क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो आप लोगों का सीरीज यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है two comma one, one by two, one by four, ये डबल हुई तो आगे वन बाई एट आंसर आएगा। डायरेक्ट क्वेश्चन है। E L F G H वाला है। पहला क्वेश्चन देखो, ई है यहाँ पे जी है, मतलब ई एफ जी, एक छोड़ा फिर आई आया, तो इसके बाद आई जे के, जहाँ पे के वाला होगा ये हो सकता है एल एल एल, तो यहाँ भी एल एल है तो ये वाला भी मैच कर रहा है, ये वाला भी मैच कर रहा है। F G H I J K L, तो इसका राइट आंसर आप लोगों का डी आएगा। ठीक है, सॉल्व करना आते होंगे आप लोगों को, अगर डिटेल में समझ नहीं है बता देना, मैं वीडियो बना दूंगा। Which is, which word does not belong to the other. अच्छा, आपको मैंने राइट आंसर बता दिए, राइट आंसर ध्यान रखना 61 का आएगा बी, 62 का आएगा डी। ओके, तो ये ध्यान रखिए आप लोग, 61 62 में आप लोगों को बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है which word does not belong to the other, इनमें से कौन सा जो है शब्द वो दूसरे से, अ, मेल नहीं खाता है, तो इसका इंच, आउंस, सेंटीमीटर, यार्ड, तो आउंस होता है, आप आउंस होता है आप लोगों का, बी इसका राइट आंसर होगा। Which words belongs to desert, arid होगा क्योंकि सभी रेगिस्तान फ्लैट नहीं होते, एरिड इसका राइट आंसर होगा। Marathon is to race as hibernation, इससे क्या होता है, मैराथन अगर करते हैं तो स्लीप आने के चांसेस होते हैं। ठीक है, तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है। 65 का जो आंसर होगा वो डी होगा, 63 का आप लोगों का बी होगा, और यहाँ पे आप लोगों ने ये ध्यान रखना और यहाँ पे डी रखना याद। ओके, तो ये आप लोगों के डाउट क्लियर हुए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो 66 क्वेश्चन आप लोगों का है। यहाँ पे एक लैंग्वेज दी गई है, यहाँ पे कहा है कि गॉर्वी फ्लर को कहते हैं फैन वेल्ट, पिक्सन गॉर्वल को कहते हैं सेलिंग फैन, अर्थ, अर्थ उसी को कहते हैं टाइल रूफ। सेलिंग फैन पूछा है तो सेलिंग फैन ये है, पिक्स मैच कर रहा है तो डायरेक्टली आंसर आप लोगों का इससे मैच कर जाएगा, इतना ज्यादा सोचना नहीं होता है आप लोगों ने। ठीक है, टाइल आप लोग ढूंढते रह जाओगे, टाइल कहीं नहीं मिलेगी। तो सेलिंग पिक्सन का मतलब होगा सेलिंग, गौरवल का मतलब होगा फैन, तो राइट आंसर आप लोगों का होगा डी, तो इसका राइट आंसर डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को एक मीनिंगफुल में एक अरेंज करना है किसी चीज को, तो हमेशा याद रखना कोई भी चीज होगी, देखो एक दूसरे से कनेक्ट होगी, की होगी, ताला होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको मैच कर सकते हैं जो क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है। उसके बाद डोर होगा, ठीक है, डोर पे लगेगा ताला आप लोगों का, रूम में डोर लगता है और स्विच ऑन करेंगे एंटर करके, तो 1 3 2 4, ठीक है, ये आंसर इसका आएगा 1 3 2 4 5, 1 3 2 4 5, सी आंसर इसका होगा। ओके, डायरेक्ट इसको एंटर कर, नहीं सॉरी डायरेक्ट एंटर नहीं करना है। चाबी होगी, चाबी किसमें लगेगी? ताले में। ताला किसमें लगेगा? डोर में। डोर कहाँ पे होगा? रूम में। रूम खोलेंगे तभी स्विच ऑन होगा आप लोगों का ना, ऐसे किया जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, pointing to a photograph a boy Suresh said he is the son of only son of my mother. ठीक है, अपनी माता के बारे में बात कर रहा है कि जो एक, अ, एक पॉइंटिंग किया गया है एक पिक्चर को कि ये बेटा है, उसका बेटा है किसका? मेरी माता के इकलौते बेटे का। तो इकलौता बेटा तो वो खुद हुआ, तो उस फोटो में कौन हुआ? उसका बेटा हुआ, तो ये उसका फादर बना, है ना। तो डायरेक्ट भी इसको कर सकते थे, ज्यादा घुमाने की बात नहीं थी, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। सिलॉक्स का क्वेश्चन पूछा गया है, सिलॉक्स एक अच्छा क्वेश्चन होता है, बट आप लोगों को मैं डायरेक्टली, क्योंकि इसको समझाऊंगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो मैं बता देता हूँ इसका राइट आंसर आप लोगों का बी आएगा। ओनली टू कंक्लूजन फॉलो होगा इसमें और कुछ फॉलो नहीं होगा, ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना था, बेसिक सा क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया था। काफी बच्चों को ये क्वेश्चन नहीं आया होगा, बट फिर भी ध्यान रखेंगे। ये सीरीज देखो five eight nine six five four two three seven, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, पहले नंबर पे eight nine six five two three seven पूरा नंबर रखा, फाइव को हटा दिया। फिर यहाँ से आगे चले eight nine six five four two three, अब इन्होंने पीछे का सेवन हटा दिया। अब फिर आगे चले तो इन्होंने आगे का एट हटाया, ठीक है, फिर आगे का एट हटाया, इसी तरह आगे चलना था। फिर पीछे का आप लोगों ने वैल्यू हटानी थी, तो पीछे की वैल्यू हटाते हो थ्री बच, अ, हट जाना था, तो four six five four two आप लोगों का राइट आंसर आना था, डायरेक्ट क्वेश्चन हिट होना था, इसमें भी कुछ भी नहीं थी सोचने वाली बात। आगे है आप लोगों का, ये भी मैं समझाऊंगा, तो एक लंबा क्वेश्चन है, मैं डायरेक्टली आप लोगों को आंसर इसका बता देता हूँ कि इसका आंसर आप लोगों का नाइन थ्री बाई फाइव आएगा। ठीक है, तो आप अपने आप से मैच कर लेना। सेवेंटी सेवन का जो राइट आंसर है वो डी है, सेवेंटी एट का जो राइट आंसर है वो डी, अ, वो है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी एक काफी लंबा क्वेश्चन था, अगर आप लोगों ने किया होगा, मैं इसका भी डायरेक्ट आंसर ही आप लोगों को बताऊंगा कि इसका डायरेक्ट आंसर होगा six four double zero. Seventy nine का जो राइट आंसर होगा वो ए होगा। एटी क्वेश्चन आप लोगों का है, इसका इलेवन नाइन जीरो राइट आंसर आएगा। ठीक है, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, फिफ्टीन परसेंट निकाल दो तो आपके सामने आंसर आ जाएगा, कुछ नहीं है, बेसिक सा क्वेश्चन है आप लोगों का ना। एटी क्वेश्चन, एटी वन क्वेश्चन आप लोगों का है। ठीक है, एटी वन क्वेश्चन काफी इजी क्वेश्चन है। Which among the following is associate with monitor. Monitor से इनमें से क्या चीज, अ, संबंधित रहती है, तो कंट्रोल यूनिट मॉनिटर से आप लोगों का रहेगा, तो आप लोगों ने याद रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट आप लोगों का क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों से। तो, तो मॉनिटर की बात की गई है यहाँ पे, सीपीयू की बात नहीं की है, तो थोड़ा सा चेंज करो इसको, कैथोड रे ट्यूब आएगा यहाँ पे, है ना, C R T cathode ray tube, C U नहीं होगा। What is the full form of L C D, तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले कहीं भी दिखे तो वो आंख बंद करके आप आंसर कर सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what in, uh, which of the following, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है? तो इनपुट डिवाइस हमें पता है कि प्रिंटर कभी भी इनपुट डिवाइस में नहीं आता है, तो राइट आंसर आप लोगों का क्या होगा यहाँ पे, प्रिंटर होगा। Switch is net, uh, switch in a network is use to, switch क्यों यूज किया जाता है, ये क्या करता है, कनेक्ट करता है सिस्टम को नेटवर्क पर, तो राइट आंसर इसका ए आएगा। Which among the following is odd one, तो इनमें से कौन सा ऑड वन है? स्पाईवेयर, वायरस, हब एक चीज है, मालवेयर आप लोगों का अलग होगा, है ना, तो ये चीज आप लोगों ने ध्यान रखना है। Next question, which among the following is Linux operating system, इनमें से कौन सा लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो आप लोगों को पता है फेडोरा, मिंट, रेड हैट सभी के सभी ऑपरेटिंग सिस्टम लिनक्स के हैं। एल्गोरिदम क्या होती है आप लोगों की? एल्गोरिदम एक प्रोसेस होती है, स्टेप टू स्टेप प्रोसीजर है किस चीज का, कैलकुलेशन का, है ना। अ, आगे है आपका एम पी जी फाइल, तो आप लोगों ने काफी बार सुना होगा, ये तो आपको क्वेश्चन ही बड़ा इजी दे दिया, वीडियो आएगा, इसका राइट आंसर सी आएगा। कंप्यूटर के पास क्या होना चाहिए? कंप्यूटर के पास अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो कंप्यूटर काम कैसे करेगा? डीएनएस क्या होता है आप लोगों का? तो डीएनएस हमारा डोमेन नेम सिस्टम होता है, तो 90 का जो राइट आंसर आएगा वो आप लोगों का सी आएगा। क्वेश्चन में आगे बढ़ेंगे, 91 क्वेश्चन आप लोगों का है, मदरबोर्ड के बारे में पूछा गया है। तो मदरबोर्ड एक ग्रीन सर्किट प्लेट होती है, हम जानते हैं, जिसमें सारे के सारे कनेक्ट होते हैं element. Which among the following is not a browser, इनमें से कौन सा ब्राउजर नहीं है? सभी के सभी आप लोगों ने चलाए होंगे, राइट आंसर डी आएगा, Opera, Chrome, Firefox are the browser, है ना। लैन क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क, हर एक बच्चे को पता होगा, इसको पढ़ने की जरूरत तो थी नहीं। Which among the following is not a type of printer, इनमें से कौन सा प्रिंटर का टाइप नहीं है? तो रबर आप लोगों का रबर व्हील कभी नहीं पढ़ा लाइफ में हम लोगों ने। What is the full form of USB? USB universal service आप लोगों का जो ध्यान रखना इसमें जो आप लोगों का है, तो USB is universal serial bus, तो राइट आंसर आप लोगों का जो होगा 95 का वो बी होगा। ओके, 96 की कोई तरफ चलें, कंप्यूटर सिक्योरिटी आप लोगों की इंक्रीज होती है, फायरवॉल से भी होती है, एंटीवायरस से भी होती है, पासवर्ड से भी होती है ना। अपने कंप्यूटर की सिक्योरिटी, मोबाइल की सिक्योरिटी इनसे ही होती है। When a document is open, it is temporarily stored in random access memory. और राइट आंसर आप लोगों का जो होगा वो बी होगा। The set of wire which carry information control manner is, तो इसका राइट आंसर आप लोगों का क्या होगा, जो आप लोगों को क्वेश्चन पूछा गया है 98। तो 98 में आप लोगों को सामने ही बता रहा है, क्या बता रहा है कि, uh, the set of wire which carry information in a controlled manner, control manner में कंट्रोल बस ही आती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है mouse, trackball and joystick are the example of, ये सारे पॉइंटिंग डिवाइस हैं, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं था। तो लास्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा What is the full form of G U I, graphical user interface? कहाँ दिख रहा है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस? तो वो आप लोगों का राइट आंसर होगा, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसका होगा आप लोगों का सी, इसका होगा आप लोगों का सी। ठीक है, तो ये पेपर पूरा सॉल्व है। डिटेल में अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसको सॉल्व करूं, मैं कर सकता हूं, ऐसा कुछ नहीं है, बट आप लोगों का टाइम बचाने के लिए, ताकि आप लोग जल्दी से जल्दी अपनी आंसर की मैच कर सके, तो मैंने इसको बिल्कुल शॉर्ट पीरियड में, कम से कम समय में सॉल्व करवाया। Thank you so much, good night to all of you, धन्यवाद।